अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel. आज हम बनाएँगे fruit custard. ये ट्वेंटी फाइव मेंबर्स के लिए है ये। इस तरह से बनाइए, बहुत यम्मी बनेगा आपको fruit custard. इसे बनाने के लिए हमें चाहिए फोर लीटर मिल्क लिया है मैंने। इसे गैस पर रख दिया है गर्म होने के लिए। हंड्रेड ग्राम कस्टर्ड पाउडर लिया है मैंने। इस स्पून से एट स्पून है ये कस्टर्ड पाउडर। इसे हम थोड़ा सा पानी ऐड करके पतला सा घोल बनाएँगे इसका। इस तरह से बना लिया है मैंने इसका घोल। दूध को हम एक से दो उबाल आने तक पका लेंगे। देखिए, अच्छे से उबाल आ चुका है। अब हम कस्टर्ड इसमें ऐड कर देंगे। धीरे धीरे से मिक्स करते जाएँगे। हमें इसे पाँच से छः मिनट के लिए पकाना है इसे अच्छे से। अच्छे से मिक्स करते जाना है। देखिए, थोड़ा सा गाढ़ा हो चुका है अब ये। अब इसमें हम शुगर ऐड कर देंगे। वन के जी शुगर लिया है मैंने फोर लीटर मिल्क के लिए। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। शुगर हमारी मेल्ट हो जाए तब तक हमें इसे कुक करना है पाँच से छः मिनट के लिए। ये अच्छे से कुक हो चुका है। अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। इसे ठंडा होने के लिए हाफ एन आवर के लिए रख देंगे। देखिए, अच्छे से ठंडा हो चुका है, कितना गाढ़ा भी हो चुका है ये। अब इसमें हम फ्रूट्स ऐड करेंगे। अनार लिया है मैंने फोर। मिक्स फ्रूट का टीन लिया है मैंने वन के जी का। देखिए, इस तरह से रहेगा वो टीन। इसे भी मिक्स कर। एप्पल लिया है फोर। ग्रेप्स लिया है मैंने हाफ़ के जी इसे पीसेस में कट कर लिया है इसे। बनाना लिया है मैंने ट्वेल्व। इसे भी इस तरह से पीसेस में कट कर लिया है। खरबूजा लिया है मैंने हाफ़ के जी सपोटा भी हाफ़ के जी लिया है। इसे भी इस तरह से इसका पीसेस में कट कर लिया है इसको। इसे अच्छे से मिक्स करना है हमें अब। अच्छे से मिक्स कर लिया है। फिफ्टी फिफ्टी ग्राम काजू बादाम लिया है मैंने। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिल्क मेड लिया है मैंने 200 ग्राम। इसे डालते वक्त मैं वीडियो शूट नहीं कर पाई। इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें। इसे हम फ्रिज में रखेंगे ठंडा होने के लिए। रेडी हो चुका है हमारा fruit custard. आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करिए, शेयर करिए।